प्रदेश सरकार ने रामनगरी को भले ही अयोध्या धाम घोषित ना किया हो, लेकिन उत्तर प्रदेश राज्य सड़क परिवहन निगम ने रामनगरी को अयोध्या धाम बना दिया, जिसके बाद अब रामनगरी को अयोध्या धाम बनाने की कवायद धरातल पर भी उतरना शुरू हो गई है। बता दें कि U P S R T C के निदेशक आई ए एस अधिकारी राजशेखर के आदेश पर विभाग ने रामनगरी का टिकट अयोध्या धाम के नाम से बनाने की शुरुआत कर दी है। इसके लिए सॉफ्टवेयर में आवश्यक बदलाव किए गए हैं। अब जिला मुख्यालय स्थित फैजाबाद बस स्टेशन का नाम परिवहन विभाग ने टिकट में अयोध्या कर दिया है। परिवहन विभाग ने बसों के ई टिकट काटने का काम ए टी एम मशीन से किए जाने का जिम्मा प्राइवेट कंपनी ट्राईमेक्स को दे दिया है। परिवहन विभाग की ओर से निर्देश ट्राईमैक्स कंपनी के मुख्यालय मुंबई भेजा गया था, जहां से सॉफ्टवेयर में आवश्यक संशोधन के बाद अब जिला मुख्यालय स्थित अयोध्या बस डिपो का टिकट अब अयोध्या के नाम से और रामनगरी अयोध्या का टिकट अयोध्या धाम के नाम से काटा जा रहा है।
जो राजस्व विभाग है उसमें भी उल्लेख धाम का ही होना। और धाम धामाधिपति अवतारण पति राम सकल सिद्ध श्री जानकी दासन पति हनुमान, हमारे शास्त्रों में लिखा है। यह शास्त्र में तो बहुत पहले से धाम ही है, लेकिन व्यवहार में धाम नहीं है। ऐसे धाम का होता है प्रकाशमान, जाज्वलमान, इसलिए प्रकाशमान धाम का अर्थ होता है। हमारे चाहिए सरकार सरकारी उल्लेखों में इसको धाम बना दी। जैसे एक विभाग ने इसको जो है धाम घोषित कर दिया है और उसने धाम के नाम से भी अपना परिचय काट रहे हैं और इसलिए धाम हो जाना ज़रूरी है। वैसे सभी विभागों को आदेश यदि सरकार हो के द्वारा हो जाए तो निश्चित है ये और धाम धामाधिपति जो प्रमाणित है वह सभी विभागों में आ जाएगा।
ये शासन की मंशा के अनुरूप जो कि हमारे वर्तमान में माननीय मुख्यमंत्री जी हैं, इनके भी अपेक्षा अनुसार अयोध्या जो हमारा था पहले बस अड्डा, उसको अयोध्या धाम कर दिया गया है। और फैजाबाद डिपो जो था उसको अयोध्या डिपो कर दिया गया है और अब फैजाबाद को ही अयोध्या नाम से यात्रियों को टिकट मिलेगा। जो भी यात्री जहाँ से भी यात्रा करेंगे तो उन्हें फैजाबाद की जगह अयोध्या और अयोध्या की जगह अयोध्या धाम के नाम का टिकट उपलब्ध होगा।